हाई फ्रेंट्स मैं प्रवासने आप सबी को सागत करती हूँ मेरी किचन पे आज हम चावल और कोकानट को मिक्स करके एक बिठा बनाएंगे जिसको हम ओडिया में चितो बिठा भी बोलते हैं आज हम कोकानट की स्टापिंग देखकर चितो बिठा बनाएंगे चितो पीठा बनाने के लिए मैंने आपर 400 ग्राम चावल को एक घंटे से पहले बिगो के रख दिया था अब हम चावल को अच्छे से वास कर लेंगे चावल को अच्छे से वास करके ग्रैनिंग जार में डाल देंगे अब हम इसमें एक कोकानेट को मैंने ग्रिटेट करके रखा है उसको भी हम इसमें डाल देंगे डाल के इसे हम अच्छी तरह से ग्रैंड कर लेंगे और थोड़ा सा मेंने कोकानेट बचा के रखा है स्टपिंग बनाने के लिए अब हम इसको अच्छे तरह से ग्रैंड कर लेंगे कोकानेट और चावल को मैंने अच्छी तरह से ग्रैंड कर लिया है अब हम इसमें डाल देंगे सुगर तीन से चार बड़ी जमच सुगर डालेंगे नमक नमक डाल कर इसे में अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हम स्टपिंग बनाएंगे इसको साइट कर देंगे और अब हम स्टपिंग बनाएंगे स्टपिंग बनाने के लिए पहले हम प्यान बिठाकर उसमें हम एक चमच घीर डालेंगे घी गरम हो जाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे किसमेस इसको हम थोड़ी दिर के लिए इस तरा से दुनेंगे अब हम इसमें डाल देंगे रेटेट को करनेट को डालने के बाद अब हम गयास के फिम को पुरी जरा से लो करतेंगे और इससे हम लो प्लेम में ही दुनेंगे अब हम इसमें डाल देंगे गूर्ड जोल्च अमच गूर्ड देंगे रेटेम अच्छी दराशी मिला देंगे अब हम अब हम एक फिम को बीकर अब है लो प्लेम मेरे का ये चितू पिठा बनाने के लिए जो बैटर बनाए थे उसमें मैंने सूगा डाला था इसलिए मैंने याँ पर दो चमशी गोट डाला है अब हम इसमें डालतेंगे इलाइची का पाउडर थोड़ी सी काली मिर्च डाल का इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे यह हमारी स्टपिंग भी बन चुका है अब हम गयास कप्रिंग को बन कर देंगे चीतों पिठा बनाने के लिए मैंने आपर प्यान को गरम होने के लिए रखतीया है अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ओयल और इसे हम चारों तरब फेला लेंगे अब हम इसमें डाल देंगे तोड़ा सा ओयलेंगे अब ही हम इसको उपर सीटों की ठाकी टैटर को डालेंगे इसको डालते बड़ क्या सब्सक्राइब पूरी तरह से दो करतेंगे अब हम इसके ओपर स्टपिंग डालेंगे स्टपिंग डालने के बाद अब हम इसको ढप देंगे अब हम धकन खोलेंगे यह हमारी दो बिठा बन चुका है अब हम इसको निकाल देंगे और इसी प्रोसेस में हमें सारे बनाना है अब हम इसमें और अब हम इसको निकाल देंगे अब हम इसके ओपर स्टपिंग डाल देंगे अब हम इसको ढख देंगे अब हम धकन खोलेंगे देखिए यह भी हमारा चितो पिठा बन चुका है अब हम इसको भी निकाल देते हैं अब हम इसके ओपर स्टपिंग डाल देंगे इसी प्रोसेस में हमें जाए इसको आपके बनाना देंगे सारे बनाना है अब हम इसको डख देते हैं यह हमारी कोकानेट्स टपिंग चितो पिठा रीडी है अगर आप सब को आद का रिस्पी अच्छा लगा है तो मैं इस्पी को लाइकन से करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो